रिमा है, सुमेरा है, वो आपकी फुपी है, तो बहुत याद करते हैं, रो रो कर आँकों में सफेदी आ चुके हैं सीमा, आप समझो, आप उनके पास जाओ, हमारी शादी रहे ना रहे, शादी तो नहीं रहेगी, मगर आप अपने मुलक प्यारा पाकिस्तान है, आप उनमें गरंटी की साथ कह रहा हूँ, मैं हैदर बच्चों का मस्तक्बल हूँ और आपको भी कुछ होने नहीं दोगा, मैं हूँ ना, आप इतबार तो करो, आपको जो बात है, आपको मुझे कर सकते हो, बात कर सकते हो, जो भी बात है, आपको जो डाउट है, आपने पहले भी मार वह बहुत सारे ऐसे सबूत है एपी चेंग साब शायद सीमा आपको भी नहीं बटाता हो यह मैं आपको वाज़ तोर बता रहा हूँ क्यों इस पर मार पड़ते हैं क्यों लोग मारते हैं इसको वज्जा क्या है इसका कारण क्या है यह आप आप बहतर समझ सकते हो सीमा को कहना चाहता हूं कब तक मार खाते रहोगे आप एक देखो आपका प्यारा पाकिस्तान मुलक अपने बहन भाई सब आपका वेट कर रहे हैं आप अच्छा बनो और आ जाओ बच्चों का जिंदगी खराब मत करो जो हुआ सो हुआ मजीद खराब मत करो प्लीज खुदारा ये वीड क्यों तो ये अब वायरल हुए मेरे को उस दिन से पहले 5 दिन पड़े हुए जैसे सीमा और मैं लाइफ आये थे मैंने का सीमा आपने मार खाई है मैं चिला चिला के सब को कह रहा था अब भी ऐसे सबूते मेरे पास हैं मैं एक यूटूब चलाने के लिए या अपने को या चैनल को फेमस करने के लिए नहीं आता मैं बाब हूँ बच्चों के लिए आवाज उठाने और आप लोगों को एक रुकेष्ट करने आता हूँ कि आप खुदारा मेरी आवाज बनो सीमा अभी सीमा के जो अभी सबूत है वो ऐसे है कि चोकाने वाली बात है सब कुछ मेरे पास पड़े हुएं मैं क्या बता हूँ अगर मैं अपने चैनल पर चलाओं तमाम लोग यही कहेंगे तो हैदर भी देखो वही चैनल चलाने के लिए कर रहा है मैं बाब हूँ मेरा इमान जो है यह गवारा नहीं करता कभी भी जो यह आजकल आप लोग देख रहे हो यह कब से मेरे पास पड़े हुएं ऐसे दर्दनों सबूत मेरे पास हैं मैं क्या क्या पेश करूं क्या क्या मैं इनको बता हूं सीमा बहुत सारे चीज़ी हैं मैं इस बातों पर नहीं आना चाहता देखो मैं बहुत परेशान हूं बच्चों से लेकर मैं यूटूब या आपने को के लिए नहीं बाव हूं मुस्तक्विल अपने माएं बेटी और भाई सामों को यही कहता हूं कि आवाज बनो खुदारा रम्दान का बाबर का महीना चल रहा है एद बहुत करीब है बच्चे अब तक नहीं आए हम कोशिश तो कर रहें इंशाला इंशाला जो है सीमा को भी पता है सीमा खौफजादा हो चुका है एपी सिंग साब है और नितरपाल है बावा है उनको मैं कहना चाता हूं कभी भी गल पर आप होते आपका क्या कैफियत हो सकता मैं का बड़ी रिस्पेक्ट से आपके इजद से नाम भी ले रहा हूं देखो मैं भी बाब हूं सीमा आप हो या कोई और हो या मैं हूं जिसकी बीवी बच्चे लेकर अपने शोहर को धोका देकर पाकिस्तान अपने मुल्क को हुशी है हम उनको न कह सकते है ना आप उनको कह सकते हो जो है बाकी देखो चार बच्चों की जिन्दगी का सवाल है आप आपने कल देखो एक बड़ास निकालने की कोशिश करते हो एपी सिंग साब आपने कहा कि दुश्मन मुलक पाकिस्तान है उनकी जो है जमानते इदर हो सकते उस दुश्मन की मुलक की आपके कहने पे आपके बतौर आप हमारे को दुश्मन मुलक करार दे रहे हो तो देखो एपी सिंग साब मेरे बच्चे हैं गुलाम हैदर फरहान खान फर्वा बतूल फर्या बतूल फर्हा बतूल भी पाकिस्तानी है यह मैं आपको साथ खराब मत करो, आपको भी छोटे बच्चे होंगे, आपकी बेहनों के बच्चे होंगे, आपको शायद बेटा होगा, उनके बच्चे होंगे, आपके नवासे पोता पोती, आप समझो, देखो मुलक को या अपने जाती मुफाद को मेरे बच्चों पर इस्तमाल मत करो, आ या जहनी सहीत और मा ऐसा नहीं कर सकता कभी भी जो उसने किया, क्या उनको हम बैटके भला बुरा कहें, उनकी जाती जिन्दगी है, उससे मेरा कोई तालोकात नहीं है, मगर अब भी वो मेरी निकाह में है, मैं उसको कभी नहीं चोड़ूँगा, अदालत, अदालत पे जरूर सीमा ने नाइंसाफ ही किया, तो उपर वाला उनके साथ भी नाइंसाफ ही करेगा, मैं कभी भी खामोश नहीं रहूंगा, यह मैं आपको वाज़ बता रहा हूं, हर कानून का दरोजा कटकटा हूंगा, तमाम इंडिया की लोग, को मुखादब होके मैं कहता हूं, तमाम मिशाला बहुत सारे लोग हैं, हमारे साथ हैं, फखर हैं उन लोगों पे, अन लोगों पे मुझे फखर है, हिंदू धरम में होकर हैदर का साथ देना, इंसानियत का साथ देना बहुत बड़ी बात है, यकिन मान मुझे खुशी होता है, बहुत अच्छे मुखलिस लोग हैं मैं उनका कितना भी शुक्रिया अदा करूं फिर भी कम है पी सिंग साफ आप भी अल्लापक आपको भी हिदायत दे आप अपने सही रास्ते पे आए और चार बच्चों की जिंदगी का सवाल है देखो आप खुद समझ सागते हो एडियोकेट हो हमसे या दुनिया में जो आम उसे आप लोगों का तजर्बा बहुत है मैं समझ सकता हूं मगर देखो या गलत तो गलत है आप कब तक साथ दोगे आप अच्छी इंसान बनो और देखो बच्चों की जिंदगी पाकिस्तान में है एपी सिंग साभ मेरे साथ नाइनसावी करके चार बच्चे इनलीगल सीम कानुनी तोर तरीके पर जो होना चाहिए उसके तहद हद से ज्यादा नहीं कभी भी जो देखो कोई उसको मजलूम समझता है कोई उसको शातर समझता है तो आपको भी बहतर पता है मुझसे आप इंडिया में रह रहे हैं आपको बहतर पता है कि आप बच्चों को बच्चो हैं चोटे हैं देखो सजन उनका मुस्तकिल नहीं है एपी सिंग साहब कभी भी नहीं है बच्चों का बाप मैं हूँ आप अच्छे तरीके से समझ सकते हो तमाम हिंदुस्तान के एडूकेट हैं जज साहब हैं वकील हैं सब को मैं कहना चाहता हूं कि मेरा आवाद आप लोग ह हो आप बनो यार अगर पाकिस्तान गवर्मेंट करता तो सबसे पहले कुछ करता उन्होंने कुछ नहीं किया क्यों कोई मजलूम और गरीब का कोई नहीं है पी सिंग याद रखना आप देखो बच्चों की जिंदगी का सवाल है चोटे हैं यार आठ से दस माह हो चुके हैं आप ये मुलकों की बाते या इसलाम के या धरम के प्लीज खुदारा आप ऐसी बाते मत करो आप एक एड्यूकेट हो अपने जो है आपको पता है कानूनी बातें किया करो इंशाला उमेद है कि आप ये वीडियो सुनोगे और जवाब भी जरूर दोगे चार बचों की जिं ऐसका नहीं होता आज आपका वेल्यू है आपका वक्रया बाते हो जाते हो उन्हें से मिलते हो मज़ें सब पता है मगर कब तक कब तक नहीं होगा आज आपको दे रही कल कौन देगा सोचो बच्चों की जिन्दगी खराब मत करो खुदारा अच्छे इनसान बनो और जो है सीमा को कुछ नहीं होगा पाकिस्तान में ये मैं आपको गरंटी दे रहा हूँ पाकिस्तान के लोग जैसे लोग समझते हैं या सीमा को कहलवाया जाता है या सीमा कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है सीमा का भाई बेहन उनका लोग उनका मुश्तक्विल पाकिस्तान में है इपी सिंग सोटे बच्ची है चलो उन्होंने गल्ती किया इनलीगल गया ना तलाक लिया ऐसे चला गया तो देखो फिर भी तो पाकिस्तान नहीं है न सीमा कब तक रहेगा आप मसलन हो कब तक उसका साथ दोगे सब आप जैसे नहीं हो सकते है शायद आप अच्छी भाई बनने की कोशिश कर रहे हो मैं समझ सकता हूँ तो देखो सब आप जैसे नहीं बनेंगे फिर याद रखना आप आप खुद मुझसे बहतर कानून को भी समझते हो और जो है कानूनी किताब जानते हो आप वो फैसला करो जो लोग आपको अच्छे अर्फाजों में याद करें एपी सिंग साथ आज सिर्फ ये खुसी कभी भी कितना भी लोग आपको चाहें फिर भी आप पाकिस्तानी हो बच्चों का जिंदगी बच्चों का मुस्तगिल पाकिस्तान में आपको कुछ नहीं होगा आपकी भाई है और इमा है सुमेरा है वो आपकी फुपी है तो बहुत याद करते हैं रो रो कर आँकों में आप समझो आप उनके पास जाओ हमारी शादी रहे ना रहे शादी तो नहीं रहेगी मगर आप अपने मुलक प्यारा पाकिस्तान है आप उनमें आओ और बच्चे मेरे हैं आप इदर कम से कम आप इदर रह सकते हो अपने बच्चों को देख सकते हो आज लेश जा सकते हो बात है आप मुझे कर सकते हो बात बात कर सकते हो जो भी बात है आपको जो डाउट है आप ने पहले भी मार खाई है अब भी मार खा रहे हो बहुत सारे ऐसे सबूत है एपी सिंग साब शायद स्रीमा आपको भी नहीं बताता हो यह मैं आपको वाज़े तोर बता रहा हूं क क्यों लोग मारते हैं इसको वजह क्या है इसका कारण क्या है यह आप बहतर समझ सकते हो सीमा को कहना चाहता हूं कब तक मार खाते रहोगे आप एक देखो आपका प्यारा पाकिस्तान मुलक अपने बहन भाई सब आपका वेट कर रहे हैं आप अच्छा बनो और आजाओ बच् सब नंबर है आपको हर चीज़ है आप बात भी कर सकते हो क्यों नहीं कर रहे हो बात करना चाहिए तब तक जीजिये अजाज़त तमाम जो इंडिया से पाकिस्तान से जो लोग देते हैं प्यार करते हैं मैं उनका दिल से शुक्रिया दा करता हूं अल्ला सब को खुश रखे जामान में रखे याद रखना अपने बाई को इंशालला बचे भी जरूर आएंगे सीमा पाकिस्तान आएगा एपी सिंसाब तक यह वेसेज जाएगा जरूर वो भी इंसान है उसका भी जो है इंशालला पाक उनको अकल देगा तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया मुझे मैं नहीं आना चाहा रहा था अल्ला पाकी कैसा है आज मैंने सुचा कि चलो मैं बात कर लो